Hello friends, how are you. आज के पार्ट में हम देखेंगे physics के कुछ क्वेश्चन हैं और जिसमें ज़्यादातर क्वेश्चन यूनिट्स के रहेंगे। तो हम क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित भौतिक मात्राओं में कौन सी एक अदिश राशि है? ठीक है, तो इसमें अदिश राशि बताना है। तो अदिश और सदिश ये दो होता है राशियों में। तो अदिश और सदिश होता क्या है? अदिश जिसमें जो है दिशा की ज़रूरत नहीं होती, केवल क्वांटिटी की मतलब केवल क्वांटिटी की यूज होती है, मात्रा यूज होती है, ठीक है, जिसमें डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं होता है। जैसे किसी कपड़े की जो है लेंथ, लंबाई, चौड़ाई, समय, ठीक है, तो इन सब चीज़ों में केवल क्वांटिटी की ज़रूरत है, दिशा की ज़रूरत नहीं है। और हम ले लें चाल, चाल मतलब स्पीड, तो स्पीड जो है, स्पीड भी अदिश राशि है, ठीक है, लेकिन अगर हम वहीं वेग ले लें तो वेग जो है वो आपकी सदिश राशि है, ठीक है। तो जिन राशियों में मात्रा और दिशा दोनों की नीड हो, दोनों की आवश्यकता हो, तो उन्हें हम सदिश राशि बोलते हैं। तो इसमें आवेग, भार और त्वरण, ये तीनों जो है आपकी सदिश राशियां हैं। सी जो है यंग का जो मापांक है ये आपकी है अदिश राशि, <coughs> ठीक है। यंग का मापांक जो है वो प्रत्यास्थता से रिलेटेड है, ठीक है, प्रत्यास्थता का मापक है। प्रत्यास्था मतलब जो है पदार्थ के उस, अ, क्वांट, उस गुण को कहते हैं जिसके कारण जो है उसमें कुछ विकृति आ जाती है। जैसे रबड़ है या कोई और चीज़ है, उसको खींचने पर जो है उसका जो है रूपरेखा उसकी चेंज हो जाती है, विकृति उसमें आ जाती है। और बल जो है जो भी लगाते हैं, जब उस बल को हटा लेते हैं वो अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। तो इसी को हम बोलते हैं प्रत्यास्था। तो उसी का जो है ये मापक है, ठीक है। तो ये लेंथ से रिलेटेड है। तो इसमें जो है सी जो है वो अदिश राशि है, बाकी सब इसमें सदिश राशियां हैं। अगला प्रश्न हम देखते हैं। हाँ जी, हमारा अगला प्रश्न है, न्यूटन का पहला नियम किस रूप में जाना जाता है? आघूर्ण का नियम, घर्षण का नियम, जड़त्व का नियम, गति का नियम। तो इसमें आप बताएं क्या होगा आंसर। इसमें आंसर होगा जड़त्व का नियम, ठीक है। तो न्यूटन का जो पहला नियम है उसी को हम लॉ ऑफ इनर्शिया बोलते हैं। न्यूटन के गति से रिलेटेड जो है तीन नियम हैं, ठीक है। पहला नियम है लॉ ऑफ इनर्शिया, जिसको हम जड़त्व का नियम कहते हैं। मतलब इसके अंतर्गत हम क्या इसको समझते हैं डिफिनीशन से, अगर कोई वस्तु रुकी हुई है या विरामावस्था में है, ठीक है, डिफिनीशन है अगर कोई वस्तु विरामावस्था में है मतलब रुकी हुई है, तो वो तब तक विराम की अवस्था में रहेगी, तब तक रुकी रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। और मान लीजिए अगर कोई वस्तु, वस्तु जो है गतिशील है, ठीक है, तो उस पर जब तक बाहरी बल नहीं लगेगा तब तक वह गतिशील रहेगी। यही न्यूटन का जो है प्रथम नियम है कि अगर कोई वस्तु रुकी है तो वो रुकी रहेगी, अगर कोई वस्तु गतिशील है तो वो गतिशील ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। ठीक है, यही न्यूटन का प्रथम नियम है, इसी को हम जड़त्व का नियम <laughs> जड़त्व का नियम बोलते हैं। ठीक है, दूसरा नियम जो है आपका आता है गति का जो न्यूटन का जो गति विषयक द्वितीय नियम है उसी को हम लॉ ऑफ मोमेंटम बोलते हैं। ठीक है, संवेग का नियम, वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर, ठीक है, संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के अनुक्रमानुपाती होती है। अनुक्रमानुपाती का मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है, तथा संवेग परिवर्तन आरोपित बल की दिशा में होती है। इसको हम डिटेल में कभी समझते हैं। तीसरा नियम जो है गति का तीसरा नियम है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, rule of action and reaction. ठीक है, तो इस नियम में जो है क्या होता है कि इसकी परिभाषा यह है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। इसी नियम को हम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम बोलते हैं। मतलब जैसे बंदूक से गोली छोड़ी जाती है तो छोड़ते समय पीछे की ओर झटका लगता है, तो जितने फोर्स से आगे की ओर गोली जाती है उतने ही फोर्स से पीछे की ओर झटका लगता है। रॉकेट का जाना, तो ये सब क्या है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। ठीक है, तो न्यूटन के ये तीन नियम थे। तो इसमें न्यूटन का जो पहला नियम है वही है जड़त्व का नियम। हमारा अगला प्रश्न है, एक तो फायरिंग के बाद जो है पीछे क्यों हटती है, बंदूक जो है पीछे क्यों हटती है, तो वही आ गया अभी जो एग्जाम्पल दे रहा था मैं। ठीक है, तो इसमें जो है आपका न्यूटन की गति का जो है तीसरा नियम आ गया। ठीक है, तीसरे नियम के कारण जो हमने अभी बताया था आपको क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, मतलब जितने बल से हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं वो वस्तु भी उतना ही बल हम पर लगाती है। तो यही जो है न्यूटन की गति का तीसरा नियम है। ठीक है, तो इसमें आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्र हमारा, पानी का घनत्व जो है कितने डिग्री सेल्सियस पर सर्वाधिक होता है? तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं एसएससी में, रेलवे में, ठीक है, और ये सारे एग्जाम में जो है आते हैं। साइंस के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं और physics के क्वेश्चन इस तरह के आ सकते हैं। तो इसमें आपका आंसर जो है चार डिग्री सेल्सियस सही है। पानी की जो डेंसिटी होती है, डेंसिटी क्या है, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। ठीक है, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। जो मास होता है, जो द्रव्यमान होता है, जब हम उसको आयतन से डिवाइड करते हैं तो डेंसिटी निकल आती है। तो पानी की जो डेंसिटी है वो चार डिग्री सेल्सियस पर सबसे ज़्यादा होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है मित्र हमारा, निम्न में से जूल किसका मात्रक है? जूल, जूल जो है बताइए किसका मात्रक है? जूल कार्य का मात्रक है, ठीक है। W work, work is equal to F into D, ठीक है। ये फोर्स है, बल, बल का मात्रक न्यूटन होता है और डिस्टेंस दूरी, ठीक है। तो न्यूटन मीटर को ही हम शॉर्ट में जूल कहते हैं। जूल एक वैज्ञानिक थे, उन्हीं के नाम पे कार्य का मात्रक जूल रखा गया है। और जूल जो है वो ऊर्जा का भी मात्रक जूल होता है, ठीक है। अब हमारा प्रश्न है, ऊपर रखी गई टंकी में भरा पानी कितनी ऊर्जा रखता है, मतलब सॉरी कैसी ऊर्जा रखता है। क्वेश्चन थोड़ा अटपटा है, ठीक है। तो मतलब एक टंकी रखी, उसमें जो पानी है भरा है उसमें कैसी ऊर्जा है? तो दोस्तों उसमें जो है आपकी स्थितिज ऊर्जा है, उसमें आपकी स्थितिज ऊर्जा है। एक तो होती है आपकी काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा, K equal to one upon two M V square, ठीक है। एक होती है गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा <coughs> क्या है? किसी भी वस्तु में उसकी स्पीड के कारण, उसकी गति के कारण जो एनर्जी आती है उसको हम जो है बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा। और किसी भी वस्तु में, किसी भी वस्तु की उसकी विशेष पोजीशन के कारण, उसकी विशेष अवस्था या स्थिति के कारण जो उसमें ऊर्जा आती है उसको हम कहते हैं स्थिति ऊर्जा, ठीक है। U equal to M G H, यह है स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा जो है वो विशेष अवस्था के कारण आती है। जैसे एक धनुष है और वो धनुष जो है आ, उसमें उसमें कौन सी ऊर्जा है? धनुष में स्थितिज ऊर्जा है, क्योंकि वो तनी हुई है और उसके तनाव के कारण उसमें ऊर्जा आई है, तो उसमें जो है आपकी स्थितिज ऊर्जा है, उसमें गति नहीं है। इसी तरह पानी भरा हुआ है तो उसमें पानी जो है एक शेप में संग्रहित है, तो उसमें आपकी स्थितिज ऊर्जा है, ठीक है, न कि गतिज ऊर्जा। तो ये है आपकी स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा जो है, इस तरह आप समझ सकते हैं। अब हम जानते हैं कार्य के बारे में, थोड़ा कार्य के से रिलेटेड कुछ बातें जानते हैं। तो प्रश्न है हमारा, कार्य करने के लिए किन दशाओं का होना आवश्यक है? वस्तु पर बल लगाना आवश्यक है, वस्तु विस्थापित होनी चाहिए, वस्तु विस्थापित नहीं होनी चाहिए, और ए और ए और बी दोनों, ठीक है। तो इसमें आपका डी ऑप्शन सही है, क्योंकि जो कार्य है डब्लू है, उसका फार्मूला होता है डब्लू बराबर एफ इंटू डी, डब्लू बराबर एफ इंटू डी होता है, डब्लू वर्क, एफ फोर्स और डी डिस्टेंस, ठीक है। तो वर्क होने के लिए फोर्स लगाना भी आवश्यक है और डिस्टेंस भी ज़रूरी है। मतलब किसी भी वस्तु पर फोर्स लगाना भी ज़रूरी है और फोर्स लगाने के बाद उस वस्तु का कुछ दूरी डिस्टेंस, कुछ डिस्टेंस चलना भी ज़रूरी है। मतलब फोर्स भी लगना आवश्यक है और वस्तु विस्थापित भी होनी चाहिए। विस्थापित मतलब अपनी जगह से हटनी भी चाहिए। तो इसमें ऑप्शन नंबर फोर सही है।
इस प्रश्न में कह रहा है निम्न में से किस पोजीशन में कार्य हुआ? पुस्तक को ऊंचाई तक उठाना, ट्राली को खींचना, बैल द्वारा गाड़ी को खींचना, उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका चौथा ऑप्शन सही है, ठीक है। कैसे? चौथा ऑप्शन सही है इसलिए क्योंकि पुस्तक को ऊंचाई तक उठाया गया, तो ऊंचाई यहाँ से ऊंचाई तक उठाया गया तो कुछ डिस्टेंस कवर हुआ और बल लगाया गया, ठीक है, तभी तो उसको ऊपर ले जाया गया। ट्राली को खींचना, तो इसमें भी बल लगाया गया और डिस्टेंस कवर हुआ। बैल द्वारा गाड़ी को खींचना, इसमें भी बल लगाया गया और कुछ डिस्टेंस कवर हुआ। तो इसमें चौथा ऑप्शन सही है। हमारा अगला प्रश्न है, कार्य किसे कहते हैं? तो कार्य बराबर बल गुणे, अभी मैंने फार्मूला बताया था W बराबर एफ इंटू डी, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए आपका जो है सही है, कार्य बराबर बल गुणे दूरी, ठीक है। वैसे सही फार्मूला कार्य बराबर बल गुणे दूरी नहीं, बल्कि कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन होना चाहिए, ठीक है। मतलब जो विस्थापन है वो किस दिशा में हो रहा है ये भी डिपेंड करता है। तो काले कार्य बराबर बल प्लस, प्लस भी नहीं होता, डिवाइड भी नहीं होता, ठीक है, और बल का ऊर्जा से भी मल्टीप्लाई नहीं होता। पहला सही है। तो जो उसका मेन फार्मूला है W बराबर F into D cos theta होता है, ठीक है। जब उसका विस्तृत रूप पढ़ेंगे तो W बराबर F into D cos theta होता है। तो थीटा बराबर अगर हम जीरो रख दिए, आपसे ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो मैक्सिमम कार्य है वो किस एंगल पर होता है? तो मैक्सिमम कार्य जीरो एंगल पर होता है। क्यों? क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, ठीक है। अगर कहा जाए कि, अगर कहा जाए कि कार्य लंबवत हो, मतलब थीटा बराबर 90 हो, तो कॉस 90 की वैल्यू कितनी होती है? जीरो होती है। अगर किसी भी वस्तु पर बल 90 डिग्री पर लगाया जाए तो कार्य शून्य होगा, क्योंकि कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है, ठीक है। तो कार्य का जो मूल फार्मूला है वो W बराबर F into D cos theta होता है, ठीक है। शॉर्ट में हम उसको W बराबर एफ इंटू डी कहते हैं। तो डी डिस्टेंस के बजाय विस्थापन होगा, मतलब डायरेक्शन पे भी डिपेंड करता है कि कार्य कितना होगा, कैसा होगा, ठीक है। थीटा चेंज होगा तो कार्य भी चेंज होगा। तो मेन चीज़ है इसमें कि कार्य जो है के में होने के लिए बल और विस्थापन का होना जरूरी है। तो कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन। हमारा अगला क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक क्या है? तो कार्य का मात्रक जो है इसमें आपका चौथा ऑप्शन सही है, क्योंकि कार्य का मात्रक जूल भी होता है और कार्य का मात्रक न्यूटन मीटर भी होता है। तो कार्य का भी हमने जस्ट फार्मूला लिखा W बराबर एफ इंटू डी, ठीक है। तो एफ जो है वो फोर्स है, उसका मात्रक जो है वो होता है न्यूटन, और ये डिस्टेंस है तो इसका मात्रक हुआ मीटर, तो न्यूटन मीटर भी हो गया। और न्यूटन मीटर को हम शॉर्ट में कहते हैं जूल, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो ए और बी दोनों है, क और ख दोनों है।
एक मिनट। हमारा अगला प्रश्न है, कार्य है मतलब कार्य हो सकता है ऋणात्मक, धनात्मक, घनात्मक गलत लिखा हुआ, धनात्मक मतलब पॉजिटिव, ठीक है, निगेटिव, पॉजिटिव या जीरो या तीनों, बताइए कौन सा आंसर सही होगा। तो इसमें आपका चौथा आंसर सही है, चौथा आंसर सही है, पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। मैंने अभी आपको बताया था कि थीटा पे डिपेंड करता है, ठीक है। डब्लू बराबर क्या फार्मूला बताया था, F into D cos theta. अगर थीटा है तो कॉस जीरो की वैल्यू, अगर थीटा बराबर जीरो है तो कॉस जीरो हो जाएगा और इंटू वन हो जाएगा तो मैक्सिमम वर्क कॉस जीरो पर होगा, ठीक है। और शून्य कब होगा, जब थीटा बराबर 90 होगा तब कार्य शून्य होगा, ठीक है। माइनस में कब होगा, जब यहाँ पे 180 होगा, कॉस 90 प्लस 90, ठीक है, माइनस साइन 90, तो वहाँ पे मतलब तीनों हो सकता है, धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य कार्य तीनों हो सकता है। चौथा ऑप्शन सही है आपका, ठीक है। एक मिनट, हमारा अगला प्रश्न है, 15 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु है, ठीक है, 4 मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से चल रही है, तो वस्तु की काइनेटिक एनर्जी बतानी है। काइनेटिक एनर्जी बतानी है। एक आर्टिकल जो है, एक जो है, जो बॉडी है वो 15 केजी जो है मास की है और वो 4 मीटर प्रति सेकंड के स्पीड से वो चल रही है, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी बतानी है। हमने आपको फार्मूला क्या बताया था काइनेटिक एनर्जी का, K equal to is one by two M V square, ठीक है। अब इसमें आपको मान पुट कर देना है, ठीक है, one by two into M कितना है, 15 है, और वी कितना है, 4 है, तो 4 का स्क्वायर फोर इंटू फोर सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है, टू एट जा सिक्सटीन, तो पंद्रह अठे एक सौ बीस, फिफ्टीन एट जा वन ट्वेंटी, एक सौ बीस जूल जो है आपका आंसर आ जाएगा। और जूल जो है वो ऊर्जा का भी मात्रक होता है, हाँ, वो जूल ऊर्जा का मात्रक होता है और जूल कार्य का भी मात्रक होता है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका आंसर आ गया 120 जूल। हमारा प्रश्न है, 10 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु का धरती से 6 मीटर की ऊंचाई तक, धरती से 6 मीटर की ऊंचाई तक उठाया गया है। इस वस्तु में उपस्थित या विद्यमान स्थितिज ऊर्जा पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी? तो हमने आपको फार्मूला बताया था U equal to M G H, ठीक है। अगर हाइट जो है h जो है वो जीरो है तो स्थितिज ऊर्जा जीरो होगी, ठीक है, इस फार्मूले के अनुसार। तो फार्मूला क्या है आपका, U बराबर एम जी एच। आपको स्थितिज ऊर्जा निकालनी है, तो इसमें m जो है आपका टेन के जी है और g क्या है, g गुरुत्वीय त्वरण है। G का मान जो है एग्जैक्ट पॉइंट एट होता है, या हम कैलकुलेशन को बचाने के लिए दस भी लिख लेते हैं। तो m जो है दस किग्रा <coughs> है और g यहाँ पर नौ दशमलव आठ हमें याद रखना होगा, नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। जी गुरुत्वीय त्वरण है, ठीक है। और h height जो है कितनी हाइट पे उठाया गया है, छः मीटर की हाइट पर उसको उठाया गया है। तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एट एट आ जाएगा, ठीक है। और स्थितिज ऊर्जा, ऊर्जा का यूनिट जो है वो जूल होता है, तो आपका चौथा ऑप्शन सही है, ठीक है। अब लास्ट के दो प्रश्न हम देखते हैं। वैसे हेडिंग में था यूनिट, पर यूनिट तो आया नहीं, ठीक है, फिर भी physics के अच्छे क्वेश्चन थे, मैं अगले पार्ट में लाता हूँ यूनिट से रिलेटेड। तो हमारा क्वेश्चन है, तुम्हारे शरीर पर स्थितिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी? सीधा खड़ा होने पर, कुर्सी पर बैठने पर, ज़मीन पर बैठने पर, ज़मीन पर लेटने पर। तो इसमें आंसर है आपका सीधा खड़ा होने पर, क्योंकि जब सीधा खड़ा होंगे तो हाइट ज़्यादा होगी, ठीक है, और ज़मीन पर बैठेंगे लेटेंगे, ठीक है, तो इस तरह हाइट कम होगी। तो U बराबर एम जी एच के फार्मूले से हाइट ज़्यादा होगी तो आपकी स्थितिज ऊर्जा भी उतनी ही ज़्यादा होगी। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे, आइए भाई। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या है? ऊर्जा संरक्षण का नियम, ऊर्जा का केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण होता है, बात सही है, ठीक है। जैसे <coughs> जैसे लाइट है तो प्रकाश ऊर्जा हो, चाहे स्थितिज ऊर्जा हो, चाहे गतिज ऊर्जा हो, मतलब उसका एक रूप से दूसरे में ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। जैसे ऊपर से प्रकाश आ रहा है और उस प्रकाश से जो है सोलर पैनल से जो है हम उसको बिजली में, विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर लेते हैं। पहले वो प्रकाश के रूप में थी, अब वो विद्युत ऊर्जा के रूप में है। इसी तरह जो डायनामो होता है उसमें जो है यांत्रिक ऊर्जा होती है, ठीक है, और उससे बिजली बन जाती है तो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट हो गया। इसी तरह जो सेल होते हैं उसमें जो है रासायनिक ऊर्जा होती है, वो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाती है। मतलब हाँ, मतलब कहीं भी किसी भी रूप में अगर ऊर्जा है तो वो कभी भी नष्ट नहीं होती, ठीक है, ठीक है, उसका केवल रूप चेंज होता है। तो यहाँ पे जो है आपका पहला ऑप्शन सही है, ऊर्जा की न तो उत्पत्ति होती है न ही विनाश होता है, ये भी सही है। मतलब ऊर्जा को न तो आप क्रिएट कर सकते हैं ना तो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ना बना सकते हैं ना विनाश कर सकते हैं। कुल ऊर्जा सदैव अचल रहती है, ये भी सही है। इसका क्या मतलब है? मतलब एक तो हो गई आपकी काइनेटिक एनर्जी और आपकी हो गई स्थिति पोटेंशियल एनर्जी, इन दोनों का जो टोटल होता है वो जो भी हो, वो जो भी हो, लेकिन वो हमेशा समान रहता है। जैसे मान लीजिए कोई वस्तु आपने ऊपर फेंकी, कोई वस्तु आपने फेंकी ऊपर, ठीक है, तो यहाँ पे भी उसका जो के और प्लस यू मतलब गतिज और स्थिति ऊर्जा जो भी रहेगा, मान लीजिए एक्स रहेगा उसका टोटल, तो यहाँ पे अगर निकालेंगे तब भी इन दोनों का टोटल एक्स रहेगा, यहाँ पे निकालेंगे तब भी एक्स रहेगा, और जहाँ तक वो वस्तु गई है लास्ट पॉइंट तक वहाँ भी जो है यू और के का टोटल एक्स ही रहेगा। कहने का मतलब ये है कुल ऊर्जा सदैव अचल रहती है। ठीक है, उपरोक्त सभी इसमें आंसर सही है डी। ठीक है, तो आज की क्विज यहीं समाप्त होती है। हम मिलते हैं अगले पार्ट में अच्छे अंक के साथ। अगर आपको लगता है कि आपके लिए फ़ायदेमंद है और आपके साथ साथ आपके मित्रगणों को भी, आपके सहपाठियों को, मित्रों को, भाई बहनों को ये नॉलेज जानना चाहिए, फ्री में ये शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए, किसी का लाभ हो सकता है आपके माध्यम से, तो ज़रूर शेयर करें।